नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है। मैं श्राश्ची बालों दोस्तों 4 जनवरी शिलेकर 14 जनवरी 2022 श्राश्र में आप शिबी की जुनकाल में आपको एशी खुशकभियाद देंगे कि दोस्तों लंगड़ा भी शुनकर नाचने लगेगा। जे द कि देखा गया है कि जब आप अच्छे कारी करते हैं अच्छे कारी को आपको मन लगता है आपको उसकार के ऊगर अग्रशार होते हैं लेकिन दूस्तों कुछ बूरे आत्मा के लोग यह कहें तो कुछ अत्रुत आत्माएं और वाले एश्य वीक्ती जो कि आपके ही सिंगति मे रहकर आपका नुक्षान करते हैं अपके एच्छे राहषय बढ़ताने का प्याश करते रहते हैं अडों और पर यह पर कि पहजानी नहीं नहीं कर पाते हैं कि कौन्ह आपके लिए शही है और कौन आने वाले 10 दिनों के अंदर। जो खुशकब्रियां आपकी जुनकाल में हैं। उन्हें आप पाकर रहेंगे। कि दोस्तो इस वीडियो में परिठी जरके मिलेंगे। कि आने वाले 10 दिनों के जो श्युम्यावधि होगी टेकेधि और कोंगं को सोङरों कौन-कौन शिद्रों में आपको लाब होंगे और किन-किन कारे को करने शियस में आपको बचने की अतिन्ताव सकता होंगी गरों की बदलती चाल आपके गर के माहल में पारचुन में क्या क्या बदलाव करेंगे तो अंतर तक देखिएगा उससे पहले दोस्तों जोविभग व को प्रेश करके ओल पर श्रेट कर दें तो आई दोस्तों वीडियो को प्राहरम करते हैं दोस्तों यश्मी आपके ग्रह गोचर परवल इस्तिति में मैलावर्ग को अपनी योगता और कारश्यमता दौरा मैत्मन उपलवदी भी हाजिल हो सकती है इसी दोस्तों पूरा मन कुछ लोग आपके लिए नकार्तमक विचार भी यश्मी रख सकते हैं दोस्तों अपने गुश्य पर भी कंट्रोल रखना शामती से आपको काम लेना चाहिए किसी परकार की आर्थिक दिक्कत का श्रामना भी करना पड़ सकता है इसलिए दोस्तों यश्मी अनावश्य खर् करतने की आउश्यक्ता होंगी दोस्तों महत्पुन दस्तावेजयों को समाल कर रखना आपके लिए अवश्य होगा यदि आप घर में कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो दोस्तों यश्मी जो है योगर्ष में होगा यश्मी आप बदलाव कर सकते हैं इस गुब्रान दोस् है वेक्तितों में और अधिक निखार आएगा काफी समय से कोई खोई हुई वस्तु भी यह में आपको मिल सकती है इसको प्राइब दोस्तों अचानक से कोई होंगे दोस्तों आप जर्वत से अधिक भाव को महसूस करेंगे जिसका असर आपके निरले चंता पर भी हो शकता है दोस्तों पिता के दवरा लिए गए निरले की वज़र से आपको मांशिक तकलीब का भी शम ना करना होगा आपकी भावनों को दूसरों के दवरा नो समझ पाना आपके लिए अधिक तकलीब दायक रहेगा मित्र दवरा आपको जो साथ मिल रहे हैं उससे दुस्तों आप विवादों से यसमें बच पाएंगे इसको प्राम दूस्तों यसमें आपके दिनचर्या के लिए जिस दूसरों को भी अपने महनत के उचीद परिधा में हासल होगे साथी दोस्तों यसमें ध्यान रखें कि किसी नकारतम पर विर्ती के व्यक्तिवी बातों में आकर अपना कोई बड़ा आपको काम भीकार शकती हैं दोस्तों आपने व्यक्तिगत के अलावा जो एह समाजे के दिनों पर भी अपना ध्यान देना आपके लिए जोड़ी होगा इसगुप्रांदी दोस्तों यह शुमे आपके मन में चल रही हो ज़िनाओं को प्रगिती में देखकर आपके मन में आननद होगा दोस्तों खूद के प्रती बदला नजरिया आपको दूसरों की नजर में भी और बहतरीन बना शकता है दोस्तों यह गुवेक्ति दोरा मागदर्शन मिलने की वज़र से आप प्रती की और तेजी से बढ़ रहे हैं दोस्तों कोई शूब समचार मिलने से आप अपने अदबूत आत्मिश्वास और और उरजा भी महसूर करेंगे प्रती दोस्तों किसी भी कारिक में घर के वरिश वक्तियों की शला पर आप अमल आउश करें घर के शुदार या फिर परविरतन शमयदी उजनाओं पर भी कोई महत्पुन कारिया शमय हो सकता है शादी दोस्तों किसी के साथ भी बाचित करते समय अपने सब्दों पर नियंतर रखना आपके लिए तियावश होगा दोस्तों यश में आपके दोरा बोली गई कोई नकार्तमक बात शमयदों को खराब कर सकती है फिजुल खर्ची पर अंकुछ लगाए तथा दोस्तों पेशे के लेंदर शमयदी कोई भी कार यश में ना करें ये आपके लिए बहत्तों होगे इसको पर दोस्तों यश में आपके लिए जिवन से जूड़ी हर बात की बारे में कुछ ना कुछ आनन्द यश में आपको पराब होगा मेत्र दौरा मेत्र परवार के शाथ सम्मंद बहत्रिण बनाने की वज़े से आपको जो है यश्मे मानुशक्त समधान भी प्रापत हो सकता है दोस्तों आपके दोरा किये गए जो काम है उनके परिशनशा यश्मे हो सकती है नए वक्ति के साथ हुआ परिशेर आपके लिए फायदे मन शावित होंगी इसको प्राप दोस्तों यश्मे अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मे वज़े चेतर में करमजारियों के साथ उज़े तालमे बना कर रखें यश्मे जो आप जो अपने लक्ष को निदाद किये हैं उसके लिए बहुत अधिक मेहनत करने की भी आपको आवश्यक्ता होंगी दोस्तों सरकारी शवारत विक्तियों पर कारेभर की अधिकता रहेगी उच अधिकारियों का भी दव्धवा यश्मे आपके उपर रहस्यक्ता है इसको प्रांद दोस्तों यश्मे आपके वज़ेर के लिए ज़ेसे में होंगी दोस्तों आर्थिक रूप से दिन आपके लिए उत्तम होंगे दोस्तों वायोशाय में बदलाव शमंदी योजनाओं पर विचार होगा दोस्तों कुछ प्रिशानियों के बावजूद भी योजनाओं काफी हद तक सफल हो जाएंगी नोकरी पेशावक्तियों को अपने काम पर अधिक ध्यान देने की यश्मे जर्रत होंगी दोस्तों यश्मे ट्रांसपर संबंदी प्रियाश ना करें ये आपके लिए बैतर होंगे इसको प्राद दोस्तों यश्मे आपके वायोशाय के लिए समयोंगे आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों कारेचित में कुछ नया करने का आपका जो प्रयाश या समय सफल रहेगा प्रदु दोस्तों रूपिय पेश्यों के मामले में किसी पर ज़्यादा भरशा ना करें ये आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों नोकरी पैशाव व्यक्ति अपने फाइलेंब फिर डोकमेंट सम्हाल कर रखें उनका दुरुपयोग होने की भी आशनका याशमय बन रही है इसको बना दोस्तों याशमय आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों कारी छत्र में पिछली कोई शमय से चल रही परिशानियों का याशमय अन्तों होगा और इनुशे आप रहत महसुस करेंगे आर्थिक मामलों में घर के किसी वरिष्ट और पिर अनुभई वेक्ति का मारदर्शन और सलाह आपके लिए उपयोगी शाप्त होंगे प्रॉप्टिश याशमय बन रहेंगे आर्द याशमय बन बन अचार आपके लिए नियाशमय बन गेंआपके लिए दचरण और बन रहेंगे ठीट रहेंगे दोस्तों ये शुमे आपके लेव लाइब के लिए समय होंगे आपके प्रेम जीवन के लिए समय होंगे दोस्तों ये शुमे पती पती की बीच किसी गलत भेमे को लेकर तराव भी रह सकता है दोस्तों ये शुमे बेवाय के जीवन में जो है समाजे से बना कर रखने के लिए आपको अधिक ध्यान देने की जुनत होंगी दोस्तों पारिवरीक वातारण को खुश्णमा बनाने के लिए परिवार लोगों के शाथ मरणजन और शौपिंग शमंदी प्रोग्रेम बनाएं यह में प्रेम शमंदों को मर्यादर मर्यादित पूर्ण रखना आपके लिए आपके श्वास के लिए शमंदों के श्रवाकल या फिर मानश पैसियों में दर्द आपको प्रेशान करेगा वयाम जरूर करें शादी दोस्तों आराम भी लेना आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों याश में खांसी जुखाम बुखार जिसी मौसमी दिक्कत रह शकती है दोस्तों याश में आर्वेदिक चीजों का आप अधिक स्वास के लिए बैतर होंगे इश्कुप्रान दोस्तों यश्य में आपके स्वास्त के लिए सब्सक्राइब होंगे किसी किसी शमय जो है नकात्मिक विचारों आपके मन में उत्पन हो शकते हैं जिसे दोस्तों आप ठकान और फिर तनाव भी महसूस करेंगे यश्य में मेडिटेशन पर ज़्याद देना आपके लिए जोरी होगा तो दोस्तों इस पर आप ज़रू ध्यान दे अगर दोस्तों आप कर्जी से परिशान हैं तो दोस्तों यश्य में आपको यश्य में शपिद रुमाल लेना चाहिए पांच गुलाब के फूल एक चांदी का पत्ता थोड़े से चावल गुड़ ले दोस्तों मंदिर में चाकर रुमाल को रख दे इने सभी चियों को हाथ में ले ले और अकिश बार गायतरी मंत का पाठ करे आपको बता दें इसके साथ ही इनको ये कटा करके हैं कि मेरी परिशानी दूर हो जाए तो था मेरा करजा उतर जाए फिर दोस्तों इन शब को ले जाकर बहते जल में परवा कर दें या पर्टि करिए आपको शूमवार के दिन चाहिए अगर इसे बिजनो लक्षमी की मुर्ति के समने की जाए तो दोस्तों और भी अच्छा होगा इसी आपको शाहत संमर तक जरूर करें दोस्तों आपको शबी करजे खत्म होगे और आपको खर्जों से बेखिंए, तो दोस्तों जरूर आप इन उपायों को यश्मी कर सकते हैं, तो दोस्तों आप इने ज़ेंगर के लिए यह की जानासे जलिकर करें, और शाव़ी दोस्तों और इसी अधिक जानकारीmi के लिए आप वहारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें. वीडियो को अधिसे लाइक करें शियर करें धन्यवाद